अजीज तलबा, आज जिस टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे वो है माइकलसन इंटरफेरोमीटर। लेकिन इस टॉपिक से पहले हम बात करेंगे इंटरफेरेंस क्या है, इंटरफेरेंस फ्रिंजेस क्या है, interferometers, Michelson inter, interferometers, application and use. तो ये आज का हमारे टॉपिक होंगे और हमारा मेन फोकस होगा माइकलसन इंटरफेरोमीटर। तो आप जैसा जानते हैं, इट इज फोनोमिना, इंटरफेरेंस है क्या? It is phenomena which is associate with the wave nature of light, कि ये ऐसा फोनोमिना है जिसको एसोसिएट कर दिया गया है वेव नेचर ऑफ लाइट, कि लाइट की वेव नेचर है। तो आपको पता है कि वाइट लाइट के हम वेव नेचर और इसकी particle nature, dual nature of light को हम स्टडी करते हैं, लेकिन यहाँ पे हम फोकस करेंगे सिर्फ wave nature of light. The phenomena modification intensity of light, the phenomena of modification intensity of light obtained by superposition of two or more beam or light is called interference. तो इंटरफेरेंस की जो डेफिनेशन है, the phenomena of modification of, of intensity of light obtained by superposition of two or more beam of light is called interference. इसको हम इंटरफेरेंस कहते हैं। और आप ये भी जानते हैं कि इंटरफेरेंस यहाँ दो तरह का होगा, constructive interference and destructive interference. If the resultant intensity is zero or less than we expect from the two separate intensity, we have destructive interference. तो ये अगर उसकी इंटेंसिटी ज़ीरो है और लेस देन उतनी जितनी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो से कम है, तो इसको हम कहेंगे constructive interference. While if it is greater we have a destructive interference. और दूसरी शक्ल में ये डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है। अब हम देखते हैं सिमुलेशन की मदद से कि कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस क्या है और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस जो है वो क्या है। तो यहाँ पे सिमुलेशन में देखिए, ये आपके पास हमें यहाँ पे एक सिमुलेशन जो है वो रन कर रही है और यहाँ पे हमने दो सोर्स लिए हैं। एक हमारे पास ये एस वन सोर्स है हमारा, ये वन, और एस टू जो सोर्सेज है वो हमारे पास ये, ये सोर्सेज हैं। और आप ये देखें कि जब ये सोर्सेज हैं तो यहाँ पे जिस जगह पे ब्राइट लाइट है वहाँ पे ये दोनों सोर्सेज जो है वो इंटरफेरेंस हो रहा है, तो वहाँ पे ये कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है। कौन सा है? कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। और जहाँ पे ये, अ, जहाँ पे ये दोनों ब्लैक आपको डार्क स्पॉट नज़र आ रहे हैं, ब्लैक फ्रिंज न-, डार्क फ्रिंज नज़र आती हैं, तो वहाँ पे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है। वहाँ पे क्या है? डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। तो आपने देखा कि कंस्ट्रक्टिव और, अ, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में क्या फ़र्क है। तो यहाँ से हम ये भी कर सकते हैं कि जनाब अगर हम इसमें स्क्रीन जो लगा दी जाए तो ये स्क्रीन हमें बहुत एक क्लियर जो है वो दे रही है कि कहाँ पे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है और किस जगह पे जो कंस्ट्रक्टिव ये पैटर्न नज़र आ रहे हैं। हम इसकी इंटेंसिटी भी आपको शो कर रहे हैं। तो देखिए जनाब, ये हमारी, ये हमें इंटेंसिटी भी शो कर की जा रही है। तो आप ज़रा इस पे गौर कीजिए। आपने देखा कि ये जो, ये जो स्पॉट है ये है हमारे पास ब्राइट स्पॉट और इसके सामने जो इंटेंसिटी है वो मैक्सिमम है, और यहाँ पे कौन सा इंटरफेरेंस होगा? कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। तो यहाँ पे क्या होगा? कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, ठीक है, कंस्ट्रक्टिव, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा। और जिस जगह ये ब्लैक स्पॉट है, यहाँ पे, अ, सॉरी डार्क स्पिन है, और यहाँ पे इसकी इंटेंसिटी जो है यहाँ तो ज़ीरो है, यहाँ बहुत ही कम है, और इस स्टेज पे क्या होगा? ये डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है। तो इसी तरह आप ये, अ, इस तरह ये हमारा जो है हमारे पास ब्राइट फ्रिंज है, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, ये देखिए, और ये हमारे पास डार्क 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 फ्रिंज है, और ये डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और ये कंस्ट्रक्टिव। और इसी तरह आप देखिए, अगर आप गौर से करें तो इस स्क्रीन के ऊपर जो है वो एक पैटर्न बन रहा है, एक पैटर्न जो है वो डिज़ाइन हो रहा है हमारे पास यहाँ पे कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस से।
तो अभी आपने देखा कि हमारे पास इंटरफेरेंस जो है उसका फोनामिना क्या है कि किस तरह हम कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है। इसको जनाब हम ये कर सकते हैं कि यहाँ पे हम जो है वो अगर चाहें तो ग्राफ भी शो कर सकते हैं। आप देखिए आपको इलेक्ट्रिक फील्ड का यहाँ ग्राफ नज़र आ रहा है, किस तरह इलेक्ट्रिक फील्ड एट सेंटर ये आप देख रहे हैं। और उसके साथ साथ आप ये भी देख रहे हैं कि यहाँ पे अगर हम चाहें तो ये जो इसका एम्पलीट्यूड है इसको फ्रीक्वेंसी को भी हम चेंज कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे हम यहाँ पे अगर इसकी फ्रीक्वेंसी कम कर देते हैं तो देखिए क्या पोजीशन है, अब बढ़ रहा है। मैं ज़रा इसकी ग्राफ को हटा देता हूँ ताकि आप इसको क्लियरली देख सकते हैं, देख सकते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास हो, हो रहा है। अगर हम इसको ये यूँ समझ लीजिए कि और ये यहाँ पे ले, ले आते हैं तो देखिए अब हम जब फ्रीक्वेंसी चेंज होगी इसका कलर भी जो है ना वो बैंड भी चेंज हो रहा है, चेंज हो रहा है। हम इसको ग्रीन पे ले जाते हैं यहाँ पे, देखिए कुछ देर के बाद यहाँ पे एक पैटर्न डेवलप हो जाएगा, वो बन गया। तो आपने ये पैटर्न देखा और पैटर्न देखने के बाद आप ये देख रहे हैं कि हमारे पास यहाँ पे कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस जो है वो डिज़ाइन हो रहा है। अगर हम इस कलर को और चेंज कर देते हैं, हम चाहते हैं कि इसको ब्लू पे ले जाएं, देखिए ब्लू पे फिर जाके ये बन गया। इस वक्त हमने जो सेपरेशन रखी हुई है वो पाँच रखी है, नैनोमीटर रखी है। अगर हम इनकी सेपरेशन बढ़ा देते हैं, अब देखिए अब क्या सूरत हाल होती है। जी गुड। ये आस्ता आस्ता आपने देखा कि ये पैटर्न चेंज हो गया। जैसे जैसे हमने सेपरेशन बढ़ाई तो यहाँ पे जो पैटर्न के अंदर ज़्यादा डा, डार्क और ब्राइट फ्रिंज जो है वो बनना शुरू हो, हो गई है। और अगर हम पैटर्न्स को इसके जो यूँ समझ लीजिए कि हम दरमियान में रख देते हैं, यहाँ पे रख देते हैं, तो क्या सूरत हाल होती है। अब देखिए इसको हम यहाँ से मेजर भी कर सकते हैं, फाइव नैनोमीटर पर जा रही है, और यहाँ से आप वेव भी मेजर कर सकते हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड है और टाइम ये आपको वेव भी शो कर रहा है।
आपने देखा कि इंटरफेरेंस और इंटरफेरेंस डिस्ट्रक्टिव और कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस जो है वो कैसे डिज़ाइन होता है। हम इसको यहाँ पर रोक के अपनी प्रेजेंटेशन पे चलते हैं। अब देखिए इंटरफेरेंस फ्रिंज, इंटरफेरेंस फ्रिंज जो है वो हमारे पास है कौन कौन सी जो है real, virtual, localise, non localise. तो इन इंटरफेरेंस जो मुख्तलिफ डिफरेंट इंटरफेरेंस जो फ्रिंजेस है वो जो अब वन बढ़ रही है उसको हम इसका ज़रा मुताला कर लेते हैं कि ये किस किस्म की है और ये कैसी होती हैं। रियल फ्रिंज, पहले इसकी बात करते हैं। Real fringe can be intercept on a screen placed anywhere. इसको हम क्या कर सकते हैं, इंटरसेप्ट कर सकते हैं in the vicinity of interferometer, interferometer पे विदाउट कंडेंसिंग लेंस। तो ये है हमारे पास जी real fringe. Virtual fringe cannot be projected onto a screen without condensing. इसको हम प्रोजेक्टर पे नहीं कर सकते without condensing and focusing. In this case, in this case ray do not converge. यहाँ पे रे जो है वो कन्वर्ज नहीं होती। क्या नहीं होती? रे वर्चुअल में रे जो है वो कन्वर्जिंग नहीं करती। अब दो अदर टाइप के non localise fringe, non localise, non से आप लोकलाइज के मतलब लोकलाइज जो किसी जगह पे रहता हो, और नॉन लोकलाइज जो फ्रिंज एग्जिस्ट एवरीवेयर, वो जहां चाहे चला जाए, exist everywhere. Result of the point and line source, ये हम रिजल्ट पॉइंट और लाइन सोर्स देखते हैं, ये नॉन लोकलाइज फ्रिंज है। लोकलाइज फ्रिंज जो है observe particle, observe over a particular surface, इसको एक पार्टिकुलर सरफेस पे देखा जाता है। रिजल्ट ऑफ एक्सटेंडेड सोर्स, और ये है रिजल्ट ऑफ एक्सटेंडेड सोर्स, ये हमारे पास लोकलाइज फ्रिंज है। तो आपने देखा कि what is the difference between the localize and non localize fringe. Non localize exist everywhere and localize observe over a particular surface. इसको हम पार्टिकुलर सरफेस पे ऑब्जर्व करते हैं हम। इस रिजल्ट ऑफ पॉइंट और लाइन सोर्स, रिजल्ट ऑफ एक्सटेंडेड सोर्स, और ये रिजल्ट होता है एक्सटेंडेड सोर्सेस का। इसके बाद हम बात करेंगे, आ, जो है वो माइकलसन माइकलसन ने एक जो इंस्ट्रूमेंट ईजाद किया और इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री पे भी बात करेंगे। A Albert Abraham Michelson conjectured that if the speed of light, if the speed of the light relative to the hypothetical ether was indeed constant, अगर स्पीड ऑफ लाइट जो हाइपोथेटिकल एक मफरूज़े के तौर पे ईथर बनाया जाए, बनाया गया था, अगर वो कांस्टेंट, कांस्टेंट है, then the earth orbit velocity relative to, uh, the, this ether should ex-, exhibit observer, observable effect relative. तो हम इसकी जो ईथर की जो, अ, जो अर्थ की ऑर्बिट वेलोसिटी है उसको हम रिलेशन से देख सकते हैं उस ईथर पे, ईथर पे। He devised and constructed, constructed an optical interferometer. उसने क्या किया कि एक ऑप्टिकल इंटरफेरोमीटर जो है वो कंस्ट्रक्ट किया, which, which he presumed that he would then be able to detect, वो काबिल डिटेक्ट थी relative motion of earth, के अर्थ की जो रेलेवेंट मोशन है against the static ether. Actually वो फाइंड करना चाहता था कि अर्थ की जो रिलेटिव मोशन है उस वो जो स्टेटिक ईथर जो एक फर्ज कर लिया गया था उसके साथ उन, उनकी रिलेटिव मोशन क्या होगी, क्योंकि अगर वो स्टेटिक फॉर्म है तो ज़मीन जो है उसकी मोशन उसके हिसाब से कैसी होगी। That is, that is since earth orbit velocity is approximately, और आपको पता है अरब जो अर्थ है उसकी वेलोसिटी जो है वो हमारे पास वह एक लाख सत्तर हजार, एक लाख सत्तर हजार किलोमीटर पर आवर। तो ये है अर्थ की अर्थ ऑर्बिट वेलोसिटी अर्थ की इतनी है। Michelson anticipated that his interferometer exhibit measurable change over the course of year, के जो वक्त के साथ जो चेंज होगी उसको करे due to the substantial difference in the in the velocity relative to static background ether, के कितना तब्दीली आएगी उस अर्थ की इस रिलेटिव वेलोसिटी को। तो इस बुनियाद पे अल्बर्ट इब्राहिम माइकलसन ने इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट या ईजाद किया जिसको माइकलसन इंटरफेरोमीटर्स का नाम दिया गया। अब देखते हैं कि ये आला इसकी कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन किस तरह थी और ये वर्किंग कैसे करता था, इस पे हम फोकस करेंगे। इंटरफेरोमीटर्स, इंटरफेरोमीटर ऑप्टिकल डिवाइस, जैसे हमने पहले कहा, which utilize the effect of interference, जो कि इंटरफेरेंस के इफेक्ट को यूटिलाइज करता है। Typically it start with some input beam, इसमें कुछ इनपुट बीम होती है, split it into two separate beam. ये जो एक बीम आती है पहले, ये उसको एक बीम को दो बीम में जो है split into two separate beam, ये दो सेपरेट बीम में इसको जो है वो कर देता है with kind of beam splitter, और उसमें बीम स्प्लिटर यूज करते हैं, पार्शली ट्रांसमीटर मिरर जो है उसको यूज करते हैं। Possibly expose some of these beam to beam to be some external influence, और इन बीम पे कुछ एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस होता है। Some length change changes and refractive index in the transparent medium and recombine the beam on other splitter, और दूसरे फिल्टर पे इनको रिकम्बाइन किया जाता है। आप इस थ्योरी को जब हम इसको इसकी फिगर दिखाएंगे आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। मैं इस फिगर की तरफ चलता हूँ जो इसकी कंस्ट्रक्शन है, तो ज़रा इस पे गौर कीजिएगा। आप देखिए यहाँ पे तो जनाब ये है हमारे पास एक कोहेरेंट लाइट सोर्स, ये सोर्सेज है, और ये सोर्सेज क्या कर रहा है कि यहाँ पे ये लाइट प्रोड्यूस कर रहा है। ये, ये कोहेरेंट सोर्सेज जो है, ये वेव जा रही है, ये वेव इस, ये जो बीम स्प्लिटर है, ये बीम स्प्लिटर ये वाला जो है, इस बीम स्प्लिटर के ऊपर ये फॉल कर रही है, और ये स्प्लिटर, बीम स्प्लिटर क्या कर रहा है, ये delay split beam, split beam. अब ये स्प्लिट बीम जो है वो यहाँ पे वो बीम स्प्लिट बीम है, वो यहाँ पे ये देखिए ये स्टेशनरी मिरर लगा हुआ है, ये एक्चुअली यहाँ से ये देखिए ये मूव करती इधर आ रही है और ये यहाँ से रिफ्लेक्ट होती हुई रिफ्लेक्ट होती हुई वापस आ रही है बीम स्प्लिटर। अब इसी तरह यहाँ की बीम जो है यहाँ पे ये फॉल कर रही है मूविंग मिरर पे, ये हमारे पास मूविंग मिरर है और ये हमारे पास स्टेशनरी मिरर है, और यहाँ पे देखिए ये भी कर रही है। अब क्या कर रहा है यहाँ पे आके ये रिकम्बाइन, ये बीम जो है रिकम्बाइन हो गई, स्प्लिट हो गई। यहाँ पे क्या हुआ है, रिकम्बाइन हो रही है।
ये रिकम्बाइन हुई और रिकम्बाइन के बाद हमने देखा कि एक्चुअली ये सैंपल ऑफ सोर्स है, सैंपल है जो आपको यहाँ शो कर रहा है, और यहाँ पे इस बीम को ये यहाँ पे हमने डिटेक्टर लगाया हुआ है। तो मोनोक्रोमेटिक लाइट सोर्स, तो ये हमारे पास एक मोनोक्रोमेटिक लाइट सोर्स है। Beam splitter split beam into two beam equal intensity. ये जो बीम है ये इधर और इधर इक्वल इंटेंसिटी पे कर रही है। स्टेशनरी एंड मूवेबल मिरर, एक ये हमारे पास स्टेशनरी मिरर है और ये मूवेबल मिरर है। नोब एडजस्टर और मूवेबल मिरर, और फिर नोब को हम यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। ये आपने देखा। अब इसकी कंस्ट्रक्शन को देखें, हम ज़रा इस पर गौर करेंगे। तो आपने कंस्ट्रक्शन को सब फिर देखें ज़रा। The main optical part consists two highly polished polished mirror. इसके ऊपर मिरर एम वन है और मिरर टू है, and a plane parallel plate of glass, glass G compensator and a beam splitter, और बीम से लगा हुआ है। Sometime the rear side of the beam splitter is light lightly silver, ये थोड़ी सी सिल्वर कर दी जाती है, so that light coming from the source is divided into करे number one reflected and transmitted beam of equal intensity, कि ये एक रिफ्लेक्टेड बीम है और ट्रांसमिटेड बीम है, इसको कन्वर्ट कर दें। The mirror M is fixed, mirror M is fixed to a movable carriage and can be moved along with the well machine wave of the track. This slow and accurately control motion is accomplished by mean of the screw. ये हम स्क्रू को साथ कर सकते हैं। To obtain the interference fringe, mirror M1 and mirror M2 are made exactly perpendicular to each other. ये दोनों एक दूसरे के ऊपर आपने देखा पिछली फिगर में कि परपेंडिकुलर होते हैं। Even when this adjustment have been made, fringe will not be seen unless the two important requirement are fulfilled. दो रिक्वायरमेंट हमने देखनी है फ्रिंज देखने के लिए। First, the light must be origin from the extended source, कि लाइट जो है वो एक्सटेंडेड सोर्स से जो है वो करें। And second, the light must be in general monochromatic. एक तो लाइट स्टैंडर्ड सोर्स से हो और दूसरी लाइट जो है वो मोनोक्रोमेटिक जो, जो है उसका सोर्स हो, या तकरीबन नियरली मोनोक्रोमेट के करीब हो। How it work, अब ये देखें, Beam of monochromatic light is emitted toward the beam splitter. The beam splitter separate the incident beam into two separate beam. दो सेपरेट बीम में और इक्वल इंटेंसिटी में कर देगा। One beam beam is sent to the stationary mirror and other is sent to the movable mirror. एक जो है स्टेशनरी मिरर, मिरर जो ऊपर आपने देखा लगा हुआ, और दूसरा मूवेबल मिरर की तरफ जाएगा। The incident beam are reflected and sent back toward the beam splitter. The beam splitter recombine the wave to produce interference, interference pattern, uh, interference pattern. Interference pattern is projected onto the surface series of constructing ring of light. जहाँ पे एक constructive ring of light produce हो रहे हैं वो light and dark. As a mirrors move the successive ring of light, light and dark and then can be counted. और फिर हम इनको काउंट कर सकते हैं। तो जनाब इस तरह, अ, माइकलसन इंटरफेरो-, इंटरफेरोमीटर जो है वो काम करता है। तो आप ये देखें, moving from constructive, constructive to destructive interference. अब हम इसके अंदर जो है कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कैसे लाते हैं और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस जो है वो कैसे लाते हैं, इन दोनों को हम जो है वो डिस्कस करेंगे। तो पहले हम जिस भी बात कर रहे हैं वो है जनाब, हम कर रहे हैं जो इसकी बात कि मूव फ्रॉम, हम्म, जो है ये कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की बात हम पहले कर लेते हैं, फिर हम डिस्ट्रक्टिव पे जाएंगे। तो कैसे? तो जनाब पहली तो बात यह है कोहेरेंट सोर्स जो है वो यहाँ पे लेज़र मौजूद है, ये देखें, और उसके बाद यहाँ पे बीम जो है, ये बीम जो है बीम स्प्लिटर, इस बीम स्प्लिटर के ऊपर जो है वो जाके फॉल कर रही है यहाँ पे। जब ये फॉल करती है तो करने के बाद रेफरेंस आर्म यहाँ पे ये जनाब ये जा रही है किसकी तरफ, स्टेशनरी की तरफ, मिरर स्टेशनरी, फिर यहाँ पे ये वापस आ रही है, यहाँ पे ये वापस आ गई। तो रेफरेंस आर्म हमने मेजर कर लिया। अब मैं रेफरेंस आर्म हम इसको रखा, इसको हमने नहीं छेड़ना क्योंकि ये, ये स्टेशनरी है, इसको नहीं हिलाना। अब ये जो है इसके ऊपर जा रही है बीम और मेजर आर्म, और मेजर आर्म ये है, ये बीम आ रही है ये। तो आपने देखा कि ये मिरर जो है, ये वाला मिरर वो कंस्ट्रक्शन, ये वाला मिरर इस, ये मूविंग मिरर है, हम इसको हम आगे पीछे हरकत दे सकते हैं।
तो जब आप यहाँ पे आप देखिए बीम स्प्लिटर ये लगा हुआ है, उसके बाद जब ये दोनों मिली तो यहाँ पे क्या होगा, इंटरफेरेंस, और ये कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा, क्योंकि यहाँ पे देखें ये दोनों ने जो सोर्स जो दोनों तरफ से आई एक दूसरे को इन्होंने क्या किया है, सपोर्ट किया है। तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में आप देखें कि दोनों सोर्स लाइट वो एक दूसरे को सपोर्ट करती हैं, एक दूसरे को एक दूसरे को सपोर्ट करती है, सपोर्ट करती हैं। तो यहाँ पे ये कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। अब दूसरी तरफ चले जाएं तो दूसरी तरफ ये लेज़र बीम है, ये हमारे पास यहाँ पे ये आपके पास आ रही है, ये यहाँ पे फॉल कर रही है, यहाँ पे देखें ये फॉल किया तो यहाँ तो ये कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा। यहाँ देखिए ये, ये जो ये तो ऐसे ही काम कर रहा है जैसे पहले था, यहाँ पे ये वापस आ रही है और ये जा रही है रेफरेंस पॉइंट। अब मेजरिंग में हमने क्या करना है कि इस लेंस को मूव करना है और मूव करके यहाँ पे हमने डार्क फ्रिंज जो है वो बनानी है। तो आप ये देखें यहाँ पे ये क्या कर रही है, ये यहाँ पे एक दूसरे को कट कर रही है। तो जब ये आई यहाँ पे तो इसने क्या किया, रिंग के बाद यहाँ पे क्या हो रहा है, ये डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रहा है। क्या हो रहा है, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। यहाँ पे सपोर्ट कर रही है, यहाँ पे एक दूसरे को ये कैंसिल कर रही हैं, तो ये क्या होगा, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। तो ये हमारे पास डिक्टेटर। तो आपने देखा move from constructive to destructive interference, किस तरह हम इसके अंदर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस जो है वो बनाए जाते हैं आपके माइकलसन इंटरफेरोमीटर की मदद से। अब देखिए ये हमारे पास फिगर है, ठीक है, ये माइकलसन इंटरफेरोमीटर जी की जो एक्चुअल जो फिगर्स है वो यहाँ पे आपको दे दी गई है। यहाँ पे हम ये, ये जो मिरर है वो हम ये बीम ऑफ लाइट जो है वो प्रोड्यूस करते हैं और यहाँ पे हमने क्या किया है कि मुख्तलिफ मिरर जो है वो एडजस्ट किए हैं और बिल्कुल ये इसकी प्रैक्टिकल ये इसकी हम उसको मेटल से उसी फोनोमिना को कंस्ट्रक्ट कर लिया, उसके अंदर मिरर कैसे काम करेंगे और उसके ऊपर जो स्प्लिटर है वो कैसे काम करेगा। इस ये एक्चुअली आप ये फिगर आप ये मॉडल आप अपनी लेबॉर्ट्री में देखते हैं। और होता क्या है, जैसे सिस्टम डायग्राम माइकलसन इंटरफेरोमीटर की वो हमने पहले भी देखी, आप हम थोड़ा देखें तो आपने कहा कि ये लेज़र बीम आ रही है, ये बीम स्प्लिटर है यहाँ पे, ये आ गया, ये जब ऊपर गई और फिर वापस आई, व्यूइंग स्क्रीन ये हमारे पास, मूवेबल मिरर ये है और एडजस्टेबल मिरर जो है वो ये है, और इस ये एक उसका डिज़ाइन है और इसको हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, आप इसकी स्ट्रक्चर को समझ भी चुके हैं।
अब देखिए, when recombine and the beam fall on interferometer moving screen where the resultant light interferometer effect depend upon the length difference between the two path, कि दोनों पाथ के अंदर लेंथ क्या है। If the distance from the beam splitter to mirror M1, M1 and 2 differ at distance d, अगर distance d है, then the total difference in the in the path length traveled by the two beam is equal to 2d के बराबर हो जाएगा। When the distance 2d is equal to the integral multiple of the light wavelength, constructive interference is observed at the viewing screen of the crest. क्योंकि आपको पता है क्रस्ट जो है constructive interference crest to crest combine करेंगे, crest of the two beam and bright spot orange seen in the moving screen. Screen के ऊपर आप एक ब्राइट स्पॉट देखेंगे। Mathematically this condition describe as 2d is equal to है m lambda, where lambda is the wavelength of light and m is the integer. यहाँ पे m जो है वो इंटीजर रखेंगे, कौन सा नंबर रख रहे हैं, 1 रख रहे हैं, 2 रख रहे हैं, 3 रख रहे हैं, सो ऑन, जो भी आप इस पे रखेंगे। अब देखिए, in actually difference between internal and external reflection at silver surface, a phase reversal of some beam may result which distance 2d is half the integer of the wavelength. तो इस सूरत में उसमें डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा और मैथमेटिकली डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस को हम इस अंदाज से लिख सकते हैं। और यहाँ पे two D cos m theta m lambda m is equal to zero one two number आप रख सकते हैं। ये हमारे पास मिनिमम के लिए इक्वेशंस हैं और मैक्सिमम के लिए हम two D cos theta is equal to है एम, इसमें हाफ ऐड कर दें, ऐड कर दें तो ये मैक्सिमम के लिए हमारे पास इक्वेशन आ गई। तो आपने यहाँ पे देखा कि आया कि हम कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस जो है वो कैसे इसके अंदर इंटरफेरोमीटर के अंदर काम करते हैं। अब are order of the fringe, इसको देखें, order of the fringes. When the central fringe is dark, the order of fringe is ये m is equal to 2d over lambda. As the d is increased, the fringe appeared at the center and the existing fringe moved outward and finally moved outward of the field. Field से वो outward move कर जाएगी। For any value of d, the central fringe has the largest value of m. और central के लिए जो है any d के the central fringe has the largest value, m की maximum value center पे ये लेगा। तो ये एक्सपेरिमेंट आप अपनी लेबॉर्ट्री में भी करेंगे। इसके बाद measuring of wavelength of light, कि लाइट की वेवलेंथ को हम कैसे मेजर करते हैं।
मेजर तो ये वेवलेंथ जो है ना वो कैसे मेजर होती है, अब हम इसको देखते हैं। Measure wavelength is equal to two D cos M lambda के बराबर, two D is equal to M lambda naught, theta is equal to zero. Move one of the mirror to new position D so that the order of the fringe at the center is changed from M naught to M. So 2D is equal इसके बराबर हो जाएगा। हम, हम फार्मूला ले लेंगे इस तरह two D dash minus D M minus M naught, इसका फार्मूला। तो इसका जो फार्मूला हमारे पास बन जाएगा वो है lambda is equal to lambda delta D over M. ये हम इसका फार्मूला जो है वो डिज़ाइन कर लेंगे, कर लेंगे। इसके बाद हम देखेंगे measure of wavelength separation of double slit. तो डबल के लिए हमारे पास ये क्या है कि लैम्डा वन है, लैम्डा वन डेल्टा एल है। If the two fringe pattern coincide at the center, अगर सेंटर कोइंसाइड तो two D is equal to P lambda one, Q is equal lambda one plus delta, the fringe pattern is very bright. तो यहाँ पे फ्रिंज पैटर्न जो है वो ब्राइट हो जाएगा। आपको एक्चुअल कंसेप्ट इसका उस वक्त क्लियर होगा जब आप इसका प्रैक्टिकल डिजाइन करेंगे। अब हम देखते हैं इसकी एप्लीकेशन एंड यूजेस, कि एप्लीकेशन क्या है और यूजेस क्या है। तो जनाब एप्लीकेशन एंड यूजेस में हम देखते हैं the key application of Michelson interferometer are as follows. In Michelson Morley experiment which led to development of the special theory of relativity, पहला तो जनाब इसके बुनियाद पे जो है special theory of relativity design हुई, डिज़ाइन हुई, जिससे आइंस्टाइन को बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी मिली। दूसरी है एस्ट्रोनॉमिकल इंटरफेरोमेट्री का आगाज़ हो गया कि जो हम सूरज या इसके बारे में एस्ट्रोनॉमी के बारे में जो इंटरफेरोमेट्री होगी उसकी इब्तदा होगी। In optical, in optical coherence tomography जो है वो शुरू हो गई। In analyze upper atmosphere by revealing temperature and wind and by measuring the Doppler width and the shift in the spectra, air glow and aurora. ये इसकी एप्लीकेशन है। As component in the holismic and magnet image, the, the study solar variability and illustrate the sun interior along with the many aspects of the magnet activity. और बहुत सी मैग्नेट एक्टिविटी का हमें पता चला। ये एक बहुत बड़ी ब्रेक थ्रू हुई थी Physics में। For the detection of gravitational wave, और माइक्रोस माइकलसन इंटरफेरोमीटर जो है वो यूज़ किया हमने, मालूम किया कि ग्रेविटेशनल वेव जो है ना उनके, उनके बारे में। As a tubular narrow and filter as a core of Fourier transform spectroscopy, और फोरियर ट्रांसफॉर्म स्पेक्ट्रोस्कोपी जो है उसका आगाज़ हो गया। ये इसकी, अ, जो है वो एप्लीकेशन थी। अब यहाँ देखें, एप्लीकेशन के बाद हम देखेंगे कि इसका न्यूमेरिकल जो है वो कैसे सॉल्व करते हैं। A light is emitted from the monochromatic source, कि मोनोक्रोमेटिक से एक लाइट जो है वो एमिटेड हो रही है। As the mirror is adjusted by distance, जो जिसका डिस्टेंस है वो हमने 0.26 मिलीमीटर एडजस्ट किया। On observer count 400 alternation between the bright and dark, और उसने कितनी observe, observer counted 400 alternation between bright and dark के दरमियान अल्टरनेशन देखी। What is the wavelength? Wavelength हमने फाइंड करनी है। तो आपको पता है कि where is lambda is the lambda is the wavelength, ये फार्मूला है हमारे पास। फार्मूला क्या है? Lambda is equal to two D N, ये वाला formula, where lambda is the is the distance and N is the alternate. तो यहाँ पे आपने देखा कि एक्चुअली हमारे पास जो है डी की वैल्यू तो आपके हमा-, आपके हमारे यहाँ पे आगे डी जो हमारे पास किसके बराबर आ गया, डी हमने रखा किसके बराबर, ये जनाब ये वाली वैल्यू 0.265 मिलीमीटर, और उसके बाद जो एन की वैल्यू है, एन की वैल्यू हमारे पास ये रखी हमने 400, 400, ये जो वैल्यू है ये 400 है और ये 2 का 2 रह गया। जब हमने 2 मल्टीप्लाई से 400 से डिवाइड किया तो हमारे पास लैम्डा आ गया, lambda equal to 1.29 micrometer. तो लैम्डा की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास, अ, 1.2 माइक्रो। तो इसकी जो वेवलेंथ है, वेवलेंथ कितनी, तो हमने फाइंड करनी व्हाट इज द वेवलेंथ। तो वेवलेंथ जनाब यहाँ पे आई 1.29 माइक्रोमीटर। तो उम्मीद है कि आपको इंटरफेर-, इंटरफेरेंस और इंटरफेरोमीटर और माइकलसन इंटरफेरोमीटर की उसकी कंस्ट्रक्शन, उसके वर्किंग और उसकी एप्लीकेशन और उससे किस तरह सॉल्व किए, एग्जाम्पल, सवाल सॉल्व किए जाते हैं, इसको समझ चुकेंगे। उम्मीद है आप इस लेक्चर से मुस्तफ़ीद होंगे।